खाद्य एवं कृषि आपूर्ति मंत्री कर्ण देव कम्बोज जो है आज अम्बाला छावनी की अनाज मंडी में आए हैं। निरीक्षण जो है आपने आज किया, क्या कुछ यहाँ पर मिला और ये निरीक्षण क्यों किया आपने?
देखिए, विभाग के मंत्री होने के नाते, क्योंकि प्रोक्योरमेंट हमारा डिपार्टमेंट करता है, हम नोडल एजेंसी हैं और हम पूरे हरियाणा में देख रेख खरीद की जो है ना वो हमारे जिम्मेवारी बनती है। तो उसको लेकर के आज मेरा मंडियों का, दर्जनों मंडियों का मेरा दौरा है और ये दौरे का मकसद एक ही होता है कि किसानों से, आड़तियों से जा कर के मंडियों में बात की जाए और वहाँ जायज़ा लिया जाए भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत मंडियों में खरीद में ना हो। तो आज मैं अम्बाला कैंट की मंडी में पहला मेरा ये कार्यक्रम है और इसके बाद कई मंडियों का, कुरुक्षेत्र की मंडियाँ हैं, कई मंडियाँ करनाल की मंडियाँ हैं, उन सब में मैं जाऊँगा और ये खरीद जो हमारी मंडियों के अंदर हो रही है इसका जायज़ा लेने के लिए मैंने प्रोग्राम दूसरे ज़िलों में बनाया है, पूरे हरियाणा में मेरी कोशिश रहेगी। और कई जगह तो हमारे मंत्री, हमारे विधायक, हमारे अधिकारी और माननीय मुख्यमंत्री जी की भी इच्छा है कि मैं भी एक दिन जो है ना मंडी में, किसी मंडी में दौरा करूंगा, तो उनका भी मैं एक दिन कार्यक्रम बना करके किसी मंडी में, वो भी उनकी भी इच्छा है कि वो भी मंडियों में जा करके किसानों से रूबरू हों। तो इस प्रकार जो है हमारी जिम्मेवारी बनती है कि मंडियों में जाकर के हम जायजा लें भी कहीं किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत मंडियों में खरीद किसानों को अपनी फसल बेचने में ना हो।
अक्सर जो है किसानों को फसल के उठान को लेकर शिकायतें जो है वो आती रहती हैं। किसानों की आड़तियों की समस्याओं को जो है वो ना आए, उन्हें समस्याओं उन्हें सुनिश्चित करने के लिए क्या कुछ कदम आपकी तरफ से उठाए उठाए जा रहे हैं?
देखिए, यहाँ मैंने सभी किसानों से भी बात किया जो अनाज लेकर के मंडी में आ रहे हैं, तो किसी किसान ने भी खरीद से संबंधित कोई भी समस्या यहाँ नहीं बताई। उन्होंने जो समस्या बताई है, जब वो ट्रालियाँ लेकर के मंडी में आते हैं जीटी रोड से, क्योंकि ये नई मंडी बनी है और एनएच से एकदम जो है ना यहाँ नीचे उतरते हैं, तो उसके लिए उनको एक सफिशिएंट जो वे मिलना चाहिए, रास्ता मिलना चाहिए, वो नहीं मिला हुआ, थोड़ा घूम करके आना पड़ता है। तो सिर्फ यही शिकायत यहाँ से मिली है, बाकी यहाँ खरीद से संबंधित कोई भी शिकायत पूरी मंडी में मुझे नहीं मिली। और आड़तियों से मैंने बात किया भी आपकी तरफ से कोई दिक्कत हो, कोई पेमेंट में कोई डिले हो, तो किसी ने भी कोई भी शिकायत यहाँ से पूरी मंडी से नहीं आई।
विरोधी पार्टियां जो है अक्सर खुद को किसान हितैषी बताती हैं और कहते हैं कि भाजपा जो है वो किसानों का नाश करने पे तुली है।
जो पार्टियां इस प्रकार का प्रचार करती है, पाँच साल तक हरियाणा में इनेलो की सरकार रही है, लोगों ने उस सरकार को भी देखा। दस साल तक हरियाणा में कांग्रेस की सरकार रही है, लोगों ने उस सरकार को भी देखा। और साढ़े तीन साल से हमारी सरकार चली हुई है। हमारी सरकार में एक दिन भी कहीं भी बारदाने को लेकर के या लिफ्टिंग को लेकर के कहीं भी कोई इस प्रकार की समस्या पूरे हरियाणा में नहीं हुई है। और पूर्ववर्ती सरकारों में बारदाने को लेकर के कई बार किसानों को जीटी रोड जाम करना पड़ा, सड़कें जाम करनी पड़ी, तो ये स्थिति पहली ए, सरकारों में होती थी। और जब से हमारी सरकार बनी है, शुरू शुरू में जब डिपार्टमेंट मेरे पास आया तो बड़ी शिकायतें आने लगी कि वहाँ अनाज जो है पानी गिरते हुए पकड़े गए और वहाँ अनाज इतना ख़राब हो गया। और जब अनाज खराब होता है, क्योंकि मैं किसान का बेटा हूँ, किसान के घर में पैदा हुआ हूँ, तो मुझे बड़ी तकलीफ होती है। किसान बड़ी मेहनत करके जो है ना पैदा करता है और सरकार इसको पूरा खर्च करके इसको खरीद करती है, और उसके बावजूद कुछ चंद कुछ लोग जो है ना थोड़े से लालच में आकर के इसको नुकसान करने का काम करते हैं, इसको ख़राब करने का काम करते हैं। तो हमने ऐसे सभी लोगों के खिलाफ मुकदमे दर्ज किए, उनको हवालात में भेजा, जेल में भेजा। तो आज हमारी ये पोजीशन है, पूरे हरियाणा में कहीं भी एक क्विंटल भी अनाज खराब नहीं होता। आज हमारी इतनी बड़ी अचीवमेंट है। तो इसलिए जो है ना पहली सरकारें भी लोगों ने देखी है और इस सरकार को भी लोग देख रहे हैं। जिस प्रकार से किसानों के लिए ये सरकार बेहतर काम कर रही है, चाहे भावांतर भरपाई योजना है, चाहे एमएसपी किसानों के लिए लेकर के आई है, चाहे मुआवजा देने की बात हो, तो इस सरकार ने सबसे ज़्यादा जो है ना किसानों के पक्ष में काम किया।
केजरीवाल सरकार जो है वो आरोप लगाती रही है कि पॉल्यूशन जो है हरियाणा एक बड़ा कारण है दिल्ली में पॉल्यूशन को लेकर। किसान लगातार पराली जलाते हैं। क्या कठोर कदम जो है आपकी तरफ से उठाए जा रहे हैं? ग्रीन ट्रिब्यूनल भी जो है वो इस मुद्दे के ऊपर सरकार को घेर चुका है।
देखिए, अपने डिपार्टमेंट के माध्यम से मैं एक बात कहना चाहूँगा कि जिस प्रकार से ये आरोप लगाया कि हरियाणा पोल्यूशन बढ़ाता है, हरियाणा में लगभग अट्ठाईस सौ भट्ठे हैं जो काला धुआं उनसे निकलता था और उनसे पोल्यूशन ना हो, हम एक नई टेक्निक लेकर के आए जिग जैग, और हमने पूरे हरियाणा में इसको लागू कर दिया। जो भट्ठे हमारे एनसीआर में भी थे और जो एनसीआर से बाहर भी है, हमने सभी जगह लागू कर दिया। हमारा डिपार्टमेंट के माध्यम से जितना हम इसको कंट्रोल कर सकते थे हमने कर दिया मैक्सिमम। अब किसी भी भट्ठे से कोई किसी भी प्रकार का प्रदूषण नहीं होगा। और हरियाणा में जहाँ तक पराली जलाने की बात है और दूसरी अन्य बातें हैं, इसको लेकर के सरकार बड़ी गंभीर है और लोगों को कि इस पराली को किस प्रकार से जो है ना यूज किया जाए। अभी इंडियन आईओसी की तरफ से एक ऑफर भी आई है, एक कारखाना हरियाणा के अंदर हम एक ऐसा लगा रहे हैं ताकि इस वेस्ट से जो है ना वो इथेनॉल बनाया जाए जो पेट्रोल का काम करता है। तो इस प्रकार इसको दूसरे काम में लाएंगे। इस जो हमारी वेस्ट होती है, पराली होती है, दूसरी जो गन्ने की वेस्ट होती है, उसको किसी ना किसी प्रकार से यूज किया जाए, तो इसके लिए विचार गंभीरता से जो है ना सरकार विचार करे।
मंत्री जी, एक आखिरी सवाल कि किसानों का सोना जो है वो हर साल भीगता है, हर साल खराब होता है, बड़ी मेहनत से किसान अपनी फसल लगाता है, लेकिन मंडियों में पर्याप्त इंतजाम नहीं होते। हर साल वादे किए जाते हैं लेकिन वादे ज़मीनी स्तर पर पूरे नहीं होते। आपकी सरकार इन वादों को पूरा करने के लिए क्या कुछ कर रही है?
देखिए, वैसे तो मंडी में जब लाइसेंस जारी होते हैं मार्केटिंग बोर्ड की तरफ से, तो एक उनके जो नॉर्म होते हैं उसके तहत जो है उनको कुछ सुविधाएं जो है ना वो मुहैया करानी होती है। मंडियों में जो है ना उनको तरपाल रखनी होती है, क्रेट्स रखने होते हैं। और जब भी कभी मौसम इस प्रकार से मौसम का मिजाज बिगड़ता है तो उसको निपटने के लिए वो सारे प्रबंध उनको करने होते हैं। तो तिरपालें डाल करके किसानों की फसल को भीगने से बचाया जाए, तो ये सारा उनके लाइसेंस की कंडीशन के अंदर लिखा हुआ है।
तो ये थे हमारे साथ मंत्री कर्ण देव कम्बोज, जिन्होंने बखूबी सभी सवालों का जवाब दिया और इनका साफ तौर पर यह कहना है कि इनकी सरकार पूरी कोशिश कर रही है कि किसानों को और आड़तियों को किसी तरीके की कोई समस्या ना आए और इसी को लेकर ये अब दौरे कर रहे हैं हरियाणा की हर मंडी का और किसानों के साथ, आड़तियों के साथ खुद रूबरू होकर उनसे उनकी समस्याओं को पूछा जा रहा है और मौके पर साथ ही साथ उनका निपटारा किया जा रहा है। आप जुड़े रहिए हमारे साथ हमारे Facebook page Ambala breaking news पर और देखते रहिए अम्बाला से जुड़ी है ऐसे ही कुछ और अपडेट्स।